Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका रेलवे आरपीएफ का एग्ज़ाम हुआ है दो दिसंबर के फर्स्ट शिफ्ट का, तो उसके फर्स्ट शिफ्ट के आधार पर टॉप मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और ये जितने भी प्रश्न हैं वो आपके हाल ही के टीसीएस के एग्ज़ाम में जो है पूछे गए प्रश्न हैं। तो जिन भी कैंडिडेट्स का आगे आने वाले शिफ्टों में आरपीएफ का एग्ज़ाम होने वाला है, तो मैं आपको 100% ये गारंटी देता हूँ कि आपके रेलवे आरपीएफ के एग्ज़ाम में यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आरपीएफ एग्ज़ाम से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है कि लता मंगेशकर को 2001 में जो है कौन सा पुरस्कार जो है वो दिया गया था। तो देखिए, लता मंगेशकर को जो है 2001 में भारत रत्न अवार्ड से जो वो सम्मानित किया गया था। तो भारत रत्न अवार्ड आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि लता मंगेशकर जी को जो है 1969 में जो है इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1989 में जो है इन्हें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और 1999 में जो है इन्हें पद्म विभूषण से जो वो सम्मानित किया गया था। इसके अलावा लता मंगेशकर का जन्म ये जो है कहाँ पर हुआ था, तो ये आपका मध्य प्रदेश में हुआ था। और इन्हें जो है लता मंगेशकर जी को जो है ये आपका the Nightingale of Bollywood के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि 2001 में ही जो है आपके दो व्यक्तियों को जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। एक तो आपके लता मंगेशकर को जो वो सम्मानित किया गया था और दूसरे आपके शहनाई के वादक बिस्मिल्लाह खान को जो है ये 2001 में जो है इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और ये जो आपके बिस्मिल्लाह खान थे जो कि आपके शहनाई वादक से संबंधित है, और ये जो आपके भारत रत्न पाने वाले जो है तीसरे शास्त्रीय संगीतकार भी जो है वो बने थे। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। अगर पहले शास्त्रीय संगीतकार की बात कर ले जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, तो ये आपके एम एस सुब्बालक्ष्मी थी। और दूसरे अगर बात कर ले तो ये आपके पंडित रविशंकर थे। और कला के क्षेत्र में अगर बात कर ले तो देखिए कला के क्षेत्र में यानी शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में एम एस सुब्बुलक्ष्मी को जो है ये भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था, तो इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में जो है भारत रत्न से जो वो सम्मानित किया गया था। और ये जो है कला के क्षेत्र में भारत रत्न प्राप्त करने वाली जो है पहली संगीतकार भी जो वो बनी थी। और ये जो आपका तमिलनाडु की जो है एक कर्नाटक शास्त्रीय गायिका थी। और इन्हें जो है यानी एम एस सुब्बुलक्ष्मी को जो है ये गीतों की रानी भी जो वो कहा जाता है। वहीं अगर बात कर ले कला के क्षेत्र में आपका दूसरा जो भारत रत्न पुरस्कार है ये पंडित रविशंकर को दिया गया था। और पंडित रविशंकर को भारत रत्न पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था, तो इन्हें उन्नीस में जो है भारत रत्न से जो वो सम्मानित किया गया था। और ये जो आपके हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार थे और ये जो आपके किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपके उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है। और पंडित रविशंकर को जो है जो है आपका विश्व संगीत का जो है गॉड फादर भी जो वो कहा जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा कला के क्षेत्र में जो है पंडित भीमसेन जोशी को जो है 2008-9 में, कभी कभी ऑप्शन में आपका 2008 दिया रहता है या फिर कभी कभी 2009 भी दिया रहता है, तो इन्हें 2008-9 में जो है भारत रत्न से जो वो सम्मानित किया गया था। और ये जो आपके पंडित भीमसेन जोशी है ना, ये कर्नाटक के हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि महेंद्र वर्मन प्रथम ये जो आपके किस राजवंश से संबंधित है। तो देखिए महेंद्र वर्मन प्रथम की बात कर ले तो ये आपके सिंह विष्णु के पुत्र या फिर उत्तराधिकारी थे और ये जो आपके पल्लव राजवंश के जो वो शासक थे। तो पल्लव राजवंश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए महेंद्र वर्मन प्रथम का जो शासन काल है ना, ये 600 से लेकर जो है 630 ईस्वी तक जो है इनका जो वो शासन काल रहा था। और ये जो आपके महेंद्र वर्मन प्रथम का जो शासन काल है ये कहाँ से कहाँ तक रहा था, तो इन्होंने जो है भारत के वर्तमान में आंध्र प्रदेश के दक्षिण हिस्से और तमिलनाडु के उत्तरी हिस्से पर जो है ये शासन किए थे। इसके अलावा अगर महेंद्र वर्मन प्रथम की बात कर ले तो ये जो आपके पहले जैन धर्म के अनुयायी थी, सॉरी अनुयायी थे, लेकिन बाद में तमिल संत अप्पार के प्रभाव में आकर जो है ये शैव बन गए थे और उन्होंने जो है मत विलास प्रहसन की भी जो वो रचना की थी। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि मत विलास प्रहसन की जो रचना ये किसके द्वारा किया गया था, तो ये आपका महेंद्र वर्मन प्रथम के द्वारा जो है वो किया गया था। और इनके बेटे का नाम एग्जाम में कभी कभी पूछा जाता है, तो देखिए महेंद्र वर्मन प्रथम के जो बेटे का नाम था ना, ये नरसिंह वर्मन प्रथम था। और ये जो है कब गद्दी पर बैठे थे नरसिंह वर्म वर्मन प्रथम, तो ये 630 ईस्वी में जो है ये इन्होंने जो है वो गद्दी संभाली थी। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर पल्लव राजवंश की बात कर ले तो देखिए पल्लव राजवंश की जो स्थापना है ना, ये सिंह विष्णु के द्वारा जो वो किया गया था। और पल्लव राजवंश की जो राजधानी था ना, ये कांचीपुरम में था। और कांचीपुरम ये जो है किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये आपका रेशम और शैलकृत मंदिरों के लिए जो ये जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न यहाँ से बनता है कि जो पल्लव राजा थे ना, ये किससे जो वो हार गए थे, तो देखिए पल्लव राजा जो आपके महेंद्र वर्मन प्रथम थे ना, ये पुलकेशिन द्वितीय से जो वो हार गए थे। और किस युद्ध में हारे थे, तो ये जो आपके पुल्लूर की जो लड़ाई हुई थी ना, ये आपका चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय और पल्लव राजा महेंद्र वर्मन के प्रथम प्रथम के मध्य जो ये लड़ा गया था। और कहाँ पर लड़ा गया था, तो ये आपका पोलिलूर शहर में जो है ये आपका छः सौ अठारह उन्नीस ईस्वी में जो है ये लड़ा गया था। और इस युद्ध में जो है महेंद्र वर्मन वर्मन प्रथम की जो वो हार हो गई थी। और एग्जाम में अगर यहाँ से प्रश्न पूछा जाए कि पुलकेशिन द्वितीय जो है ये किस वंश से संबंधित है, तो ये आपके चालुक्य वंश से संबंधित है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार यानी मरम्मत या फिर रिपेयर जो है ये बिना बंधुआ मजदूर के जो है ये किसने किया था। तो देखिए सुदर्शन झील का जो मरम्मत यानी रिपेयर जो है ना, ये आपका किसके द्वारा किया गया था, तो ये आपका रुद्रदामन प्रथम के द्वारा जो है ईस्वी में जो इसका जो मरम्मत है वो किया गया था। तो रुद्रदामन प्रथम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपके रुद्रदामन प्रथम है ये किस किसके शासक थे, किस वंश के शासक? तो ये आपके शक शासक थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और यहाँ से पूछा जाता है कि सुदर्शन झील का दूसरी बार जो मरम्मत है ना, ये किसके द्वारा जो वो करवाया गया था? तो देखिए दूसरी बार अगर मरम्मत पूछा जाए तो ये आपका 415 ईस्वी से लेकर 455 ईस्वी के दौरान जो है स्कंदगुप्त के शासनकाल में उनके राज्यपाल परामर्ता द्वारा इसका फिर से जो वो मरम्मत जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर रुद्रदामन प्रथम की बात कर ले तो देखिए रुद्रदामन प्रथम को जो है ये एक शक शासकों का जो है सबसे महान जो है वो माना जाता था। और ये जो आपके किस वंश से संबंधित है तो ये आपके पश्चिमी क्षत्रप वंश से संबंधित है। और इनके पोता का नाम एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए रुद्रदामन प्रथम के पोता का जो नाम था ना ये चस्ताना था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर सुदर्शन झील की बात कर ले तो देखिए सुदर्शन झील का निर्माण ये जो है किसके द्वारा करवाया गया था? तो देखिए ये जो आपका सुदर्शन झील है ना ये गुजरात के सौराष्ट्र में गिरनार पहाड़ी के बीच में स्थित है। और इसे जो आपका मौर्य वंश के संस्थापक सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश से जो है उनके गिरनार में नियुक्त राज्यपाल पुष्यगुप्त वैश्य ने जो है इस झील का निर्माण करवाया था। यानी सुदर्शन झील का जो निर्माण है ये किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये आपका पुष्यगुप्त वैश्य के द्वारा जो है वो करवाया गया था। और मौर्य वंश की जो स्थापना ये किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो है मौर्य वंश की स्थापना जो वो किया गया था। और मौर्य वंश का सबसे जो महान शासक थे ये आपके सम्राट अशोक थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि आ, आपका जो है एक क्वेश्चन यहाँ पर आया था, प्रार्थना समाज की स्थापना ये जो है कब और किसने की थी? तो देखिए प्रार्थना समाज की जो स्थापना है ना ये आत्माराम पांडुरंग के द्वारा महाराष्ट्र में जो है 31 मार्च अठारह सौ सड़सठ को जो वो किया गया था। तो आत्माराम पांडुरंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगर बात कर रहे प्रमुख समाज और उसकी स्थापना के बारे में तो देखिए ब्रह्म समाज के बारे में अगर पूछा जाए तो देखिए इसकी जो स्थापना है 1828 में कलकत्ता में जो है राजा राम मोहन रॉय के द्वारा जो वो किया गया था। सत्यशोधक समाज की स्थापना अगर पूछा जाए तो ये आपका 1873 में जो है ज्योतिबा फूले के द्वारा जो वो किया गया था। आत्मीय सभा की जो स्थापना है ये आपका 1815 में जो है कोलकाता में राजा राम मोहन रॉय के द्वारा किया गया था। रामकृष्ण मिशन की जो स्थापना है ना ये आपके 1 मई अठारह को जो है स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया था। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की जो स्थापना है ये आपका 1905 में जो है गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा करवाया गया था। ब्रह्म समाज की जो स्थापना ये तो मैंने आपको बता दिया। धर्म समाज की जो स्थापना है ना ये अठारह में कलकत्ता में जो है ये राधाकांत देव के द्वारा जो वो किया गया था। आर्य समाज की जो स्थापना ये 1875 में दयानंद सरस्वती के द्वारा जो वो किया गया था। एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना ये आपका सत्रह सौ चौरासी में जो है विलियम जोन्स के द्वारा जो वो किया गया था। तत्वबोधिनी सभा की जो स्थापना ये आपका अठारह में देवेंद्र नाथ के द्वारा जो वो किया गया था। और वेद समाज की जो स्थापना है ना, ये अठारह में केशव चंद्र सेन के द्वारा जो वो किया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि नील दर्पण पुस्तक के लेखक कौन है। तो देखिए नील दर्पण पुस्तक के लेखक की बात कर ले तो ये आपके दीन बंधु मित्रा हैं। और इसके जो इसकी जो आपका ये किस प्रकार का नाटक है, तो ये जो आपका एक बंगाली भाषा का जो है वो नाटक है। और ये जो है कब प्रकाशित हुआ था, तो इसे तो आपका अठारह सौ अंठावन उनसठ में लिखा गया था, लेकिन ये जो पुस्तक है ना ये आपका अठारह सौ साठ में जो है ये आपका ढाका में जो वो प्रकाशित हुआ था। तो दीन बंधु मित्रा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जो है बत्तीस के बराबर यानी इक्विवेलेंट है। तो देखिए अनुच्छेद बत्तीस के जो इक्विवेलेंट जो अनुच्छेद है ना वो आपका अनुच्छेद दो सौ छब्बीस है, क्योंकि आपको पता है कि अनुच्छेद बत्तीस के तहत जो है सुप्रीम कोर्ट जो है आपके रिट जारी करते हैं और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत जो है हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय जो वो रिट जो वो जारी करते हैं। तो अनुच्छेद बत्तीस के बराबर यानी इक्विवेलेंट कौन सा अनुच्छेद है, तो अनुच्छेद दो सौ छब्बीस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर अनुच्छेद बत्तीस की बात कर ले तो ये आपका सर्वोच्च न्यायालय को जो है मौलिक अधिकारों के परिवर्तन के लिए जो है वो अधिकार देता है। और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस की बात कर ले तो ये जो आपका उच्च न्यायालय को जो है मौलिक अधिकारों और अन्य कानूनी अधिकारों के परिवर्तन के लिए जो वो अधिकार जो वो प्रदान करता है। अनुच्छेद बत्तीस को जो है ये आपका भारतीय संविधान की आत्मा भी जो वो कहा जाता है और यह जो संविधान का सबसे महत्वपूर्ण प्रावधानों में से जो वो एक है। और इस अनुच्छेद के तहत जो है सर्वोच्च न्यायालय जो है आपके पांच प्रकार के जो रिट जो है वो जारी करते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत में कितने प्रकार के रिट का जो वो प्रावधान किया गया है, तो देखिए भारत में आपके जो है सर्वोच्च न्यायालय और हाई कोर्ट को जो है पांच प्रकार के रिट जारी करने का जो प्रावधान जो वो किया गया है। और वो पांच प्रकार के रिट कौन कौन से हैं, तो पहला आपका हैबियस कॉर्पस जिसे बंदी प्रत्यक्षीकरण भी जो वो कहा जाता है। सेक्स सेकंड आपका जो है मैंडामस यानी आपका परमादेश, ये जो आपका दूसरा रिट है। तीसरे की बात कर ले तो ये आपका प्रोहिबिटेशन यानी प्रतिषेध, ये जो आपका तीसरा रिट जो वो जारी किया जाता है। फोर्थ आपका अगर बात कर ले तो ये जो आपका सर्टियोरी जिसे उत्प्रेषण जो वो कहा जाता है, ये आपका जो वो चौथा रिट है। और पांचवें रिट की बात कर ले तो ये आपका कोया वारंटो यानी आपका जो है अधिकार परीक्षा, ये जो आपके रिट जो है वो पांच प्रकार के रिट जो है वो जारी किए जाते हैं। तो ये पांचों रिट का नाम जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि लठमार होली जो है ये किस राज्य में मनाई जाती है। तो देखिए लठमार होली की बात कर ले तो ये आपका उत्तर प्रदेश के मथुरा के पास स्थित बरसाना और नंदगांव में जो वो मनाया जाता है। तो अगर राज्य पूछा गया था तो उत्तर प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर राज्य नहीं पूछा गया होगा, सिर्फ नॉर्मल ऐसे पूछा गया होगा तो बरसाना ऑप्शन में दिया गया था तो बरसाना आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका लठमार होली है ना, ये राधा कृष्ण के प्रेम का जो वो प्रतीक माना जाता है, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था, ये तो मैंने आपको बता दिया है।
भारत का सबसे पुराना और पहला गोल्फ क्लब कौन सा है? तो देखिए भारत का जो सबसे पुराना और गोल्फ क्लब है ना, ये आपका रॉयल कलकत्ता गोल्फ क्लब है और इसकी जो स्थापना है ना ये आपका अठारह सौ उनतीस में जो वो किया गया था और ये जो आपका भारत का जो है सबसे पुराना गोल्फ क्लब जो वो बना बना था। तो रॉयल कोलकाता गोल्फ क्लब आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट शिफ्ट में अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में पहला क्रिकेट क्लब ये जो है कहाँ पर है, आ, कौन सा था और कहाँ पर स्थापित किया गया था, तो देखिए भारत में जो पहला क्रिकेट क्लब था ना ये आपका सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में जो है कलकत्ता क्रिकेट क्लब के रूप में जो वो स्थापित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। और भारत का जो पहला फुटबॉल क्लब है ना ये आपका कलकत्ता एफसी है और इसकी जो स्थापना है ना ये अठारह सौ बहत्तर में जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि बिहार किसान सभा ये जो है कब बनी थी? तो देखिए बिहार किसान सभा की जो गठन है ना यानी स्थापना जो है ये आपका उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और इसकी स्थापना जो है किसके द्वारा किया गया था? तो ये आपका स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा जो वो किया गया था। तो उन्नीस सौ उनतीस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए बिहार किसान सभा का जो मकसद था ना गठन करने का, वो आपका किसानों की शिकायतों को जो वो संगठित करना था और जो जमींदार के कब्जे के अधिकारों के जो है अत्याचार से परेशान थे उसके लिए जो ये आपका बिहार किसान सभा का गठन जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर अखिल भारतीय किसान संघ के बारे में पूछा जाए तो देखिए अखिल भारतीय किसान संघ को ही जो है ये आपका अखिल भारतीय किसान सभा भी कहा जाता है और इसकी जो स्थापना है ना ये ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को जो है लखनऊ में स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा ही जो है इसकी स्थापना जो वो किया गया था। और इसके जो पहले सचिव चुने गए थे यानी अखिल भारतीय किसान सभा के जो पहले सचिव है ना ये आपके एन जी रंगा को जो वो चुना गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि पंडित विश्व मोहन भट्ट को जो है किस एल्बम के लिए ग्रैमी पुरस्कार जो वो दिया गया था? तो देखिए पंडित विश्व मोहन भट्ट की बात कर ले तो ये जो आपका मोहन वीणा से जो वो संबंधित है, अगर इनके वादक के बारे में पूछा जाए तो ये आपके मोहन वीणा से जो वो संबंधित है और इन्हें जो है किस कैटेगरी में दिया गया था? तो ये आपके सर्वश्रेष्ठ विश्व विश्व संगीत एल्बम में जो वो दिया गया था। और किस एल्बम के लिए? तो ये आपका a meeting by the river इस एल्बम के लिए जो है इन्हें ग्रैमी पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में जो इन्हें ग्रैमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इनका जो है एल्बम का नाम पूछा गया था तो a meeting by the river आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में अगर पूछा जाए कि पंडित विश्व मोहन भट्ट को जो है उन्नीस सौ तिरानवे में a meeting by the river album के लिए जो है किनके साथ जो है इन्हें ग्रैमी पुरस्कार दिया गया था, तो ये राय कुडर के साथ जो है इन्हें ग्रैमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर पंडित विश्व मोहन भट्ट की बात कर ले तो इन्हें जो आपका संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से उन्नीस में सम्मानित किया गया था। 2002 में जो इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और 2017 में जो इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि president office which not correct, यानी प्रेसिडेंट ऑफिस से जो है कौन सा स्टेटमेंट जो आपका गलत दिया गया है। तो देखिए इसका जो पहला ऑप्शन था ना कि can not the member of the any of the both houses, यानी प्रेसिडेंट जो आपके होते हैं ना या आपके किसी भी आपके हाउस जो पा, आपका पार्लियामेंट का हाउस होता है ना उसके जो वो मेंबर नहीं होते हैं। तो ये तो स्टेटमेंट आपका प्रेसिडेंट ऑफिस के बारे में आपका सही दिया गया है। Can not live in official residence, तो ये भी आपका स्टेटमेंट जो वो आपका प्रेसिडेंट ऑफिस के बारे में सही दिया गया है। तीसरे की बात कर ले तो salaries and allowance may be diminish in his term, तो ये भी स्टेटमेंट जो है आपका सही जो वो दिया गया, क्योंकि यहाँ पे which not correct यानी कौन सा स्टेटमेंट जो है आपका गलत दिया गया वो पूछा गया था। तो देखिए चौथा जो स्टेटमेंट आपका दिया गया था ना कि राष्ट्रपति को जो है राष्ट्रपति आवास में रहने के लिए किराया जो है वो देना पड़ेगा, तो ये जो स्टेटमेंट था ना वो प्रेसिडेंट ऑफिस के बारे में ये जो आपका गलत दिया गया, क्योंकि राष्ट्रपति को जो है राष्ट्रपति आवास में रहने के लिए जो है कोई भी किराया जो है वो नहीं देना पड़ता है। तो ये स्टेटमेंट चौथा जो स्टेटमेंट था ना वो आपका यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि largest producer of pulses in India, यानी भारत में दालों का सबसे ज़्यादा उत्पादन ये जो है किस राज्य में होता है। तो देखिए अगर 2021 के टर्म में अगर बात कर ले तो देखिए 2021-22 में जो आपका डाटा आया था ना उसमें भारत में दालों का जो सबसे ज़्यादा उत्पादन है ना वो आपका राजस्थान राज्य में होता था। लेकिन 2022-23 का एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो आपका बताया गया है कि भारत में दालों का सबसे ज़्यादा जो उत्पादन है ना ये आपका मध्य प्रदेश राज्य में किया जाता है। तो ये आपका करंट से क्वेश्चन पूछा गया था। तो करंट में अगर बात कर ले तो भारत में दालों का सबसे ज़्यादा जो उत्पादन है ना ये आपका मध्य प्रदेश में होता है, उसके बाद आपका राजस्थान राज्य में किया जाता है, उसके बाद आपका महाराष्ट्र में होता है, उसके बाद जो आपका उत्तर प्रदेश राज्य में किया जाता है। तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि ऑप्शन में मध्य प्रदेश और राजस्थान नहीं दिया गया था, तो फिर जो आपका महाराष्ट्र जो वो करेक्ट आंसर होगा। अगर मध्य प्रदेश ऑप्शन में दिया गया था तो मध्य प्रदेश ही जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से कौन सी रिडॉक्स रिएक्शन यानी रिडॉक्स अभिक्रिया नहीं है। तो देखिए इसके ऑप्शन तो बच्चों द्वारा मुझे नहीं मिले हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि रिडॉक्स अभिक्रिया होता क्या है। तो देखिए रिडॉक्स रिएक्शन वो होता है जिसमें आपका सिमल्टेनियसली जो है ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन होता है, यानी जो आपका ऑक्सीकरण और अपचयन एक साथ होता है ना उसे जो आपका रिडॉक्स अभिक्रिया जो है वो कहा जाता है। और रिडॉक्स अभिक्रिया के कुछ अगर उदाहरण की बात कर ले तो देखिए लौह अयस्क से लौह का जो है निष्कर्षण यानी निष्कर्षण, ये जो आपका रिडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण है। इसके अलावा जीवाश्म ईंधन का दहन, ये भी आपका जो है रेडॉक्स अभिक्रिया का जो वो उदाहरण है। और रेडॉक्स अभिक्रिया का इस्तेमाल ये जो है कहाँ पर किया जाता है, तो ये आपके औद्योगिक प्रक्रियाओं में जो वो किया जाता है, जैसे कि धातु कर्म, इलेक्ट्रोप्लेटिंग और रंगाई में जो है इसका प्रयोग जो वो किया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि बीसीसीआई का जो है हेड क्वार्टर यानी मुख्यालय जो वो कहाँ पर है। तो देखिए बीसीसीआई का जो हेड क्वार्टर है ना, ये आपका मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में है। तो मुंबई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बीसीसीआई के फुल फॉर्म की बात कर ले तो देखिए board of control for cricket in India इसका जो वो फुल फॉर्म होता है। और बीसीसीआई का जो गठन है ना, ये आपका दिसंबर 1928 में हुआ था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। और आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा कि आईसीसी की जो स्थापना है ना, ये कब हुआ था, ये जो आप कमेंट करके जरूर जवाब दीजिएगा। इसके अलावा बीसीसीआई के वर्तमान में अध्यक्ष की बात कर ले तो ये आपके रोजर बिन्नी हैं और उपाध्यक्ष जो वो आपके राजीव शुक्ला हैं। और वर्तमान में जो बीसीसीआई के सचिव हैं ना, ये आपके जय शाह हैं। और हाल ही में हो सकता है कि आईसीसी के जो अध्यक्ष हैं वो जय शाह को जो वो बना दिया जाए। और वर्तमान में जो आपके भारतीय पुरुष टीम के जो कोच है ना, क्रिकेट टीम के कोच है, ये आपके गौतम गंभीर है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा क्रिकेट के महत्वपूर्ण घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट की बात कर ले तो देखिए Ranji trophy, Duleep trophy, Deodhar trophy, Vijay Hazare trophy, Syed Mushtaq Ali trophy, Irani cup, इन सभी का जो संबंध है ना, ये आपके क्रिकेट टूर्नामेंट से है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर जो है ये कब शुरू किया गया था। तो देखिए भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की जो शुरुआत है ना, ये भारत सरकार द्वारा अप्रैल 1973 में जो वो शुरू किया गया था। तो अप्रैल 1973 आपका करेक्ट आंसर होगा। और किस अधिनियम के द्वारा किया गया था अगर ये पूछा जाए तो ये आपका वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत जो है इसे शुरू किया गया था। और ये जो आपका प्रोजेक्ट टाइगर है ना, ये एक आपका बाघ संरक्षण कार्यक्रम है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान रखिएगा। और प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के जो पहले निदेशक है ना, ये कैलाश सांखला थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर प्रोजेक्ट एलिफेंट की बात कर ले तो देखिए भारत सरकार ने प्रोजेक्ट एलिफेंट की जो शुरुआत है ना, ये फरवरी उन्नीस सौ बिरानवे में जो वो किया था। और इसे जो है किस मंत्रालय के द्वारा जो वो शुरू किया गया था, तो देखिए इस योजना की जो शुरुआत है ना, ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा जो है इस योजना को जो वो शुरू किया गया था। नेक्स्ट आपका नाम रहा था कि 2021 में टाइम मैगजीन ने किस भारत को जो है सॉरी किस भारतीय को जो वो फीचर किया था। तो देखिए 2021 में टाइम मैगजीन ने जो है आपके 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में जो है तीन भारतीय को जो वो फीचर किया गया था। और वो तीन भारतीय कौन कौन से हैं, तो देखिए पहले तो आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो वो आपका फीचर किया गया था, दूसरे आपके बंगाल के सीएम ममता बनर्जी को जो है ये फीचर किया गया था, और तीसरे जो आपके सीरम इंस्टीट्यूट के जो सीईओ है ना अदार पूनावाला, इन्हें जो वो आपका जो है इस सूची में जो वो शामिल किया गया था।
तो आपके ऑप्शन में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिया गया था, तो नरेंद्र मोदी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 2023 तक तमिलनाडु के सीएम का कार्यभार ये जो है किसने संभाला है। तो देखिए 2023 की बात कर रही है, वर्तमान में जो आपके तमिलनाडु के सीएम है ना, ये 7 मई 2021 से ये आपके एम के स्टालिन है, तो एम के स्टालिन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और वर्तमान में तमिलनाडु के अगर राज्यपाल की बात कर ले तो ये आपके रविंद्र ना-, नारायण रवि हैं, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। और देखिए मैं आपको बता दूं कि आप वर्तमान वाला राज्यपाल बिल्कुल भी मत देख कर जाइएगा, जो आपके 28 जुलाई में जो 9 राज्य के जो नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं ना, उसे राज्यपाल को आप मत पढ़ के जाइएगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जो आपके करंट के जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, वो आपके जुलाई से पहले आ रहे हैं, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि population density of agriculture area is called, यानी किसी कृषि क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व को जो वो क्या कहा जाता है। तो देखिए किसी भी कृषि क्षेत्र के जनसंख्या घनत्व को जो है ये फिजियोलॉजिकल डेंसिटी या फिर रियल पॉपुलेशन डेंसिटी, यानी आपका शारीरिक घनत्व या वास्तविक ज-, वास्तविक जनसंख्या घनत्व जो वो कहा जाता है। तो इन दोनों में से जो भी ऑप्शन में दिया गया था वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि आपका जो है minister of electronics and information technology, इसके मंत्री कौन है। तो देखिए भारत में आपके इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी जो मंत्री है ना, ये अश्विनी वैष्णव है, तो अश्विनी वैष्णव आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। लेकिन कुछ बच्चों ने बताया कि आपका जो है, अ, current union minister of science and technology जो वो पूछा गया था, यानी वर्तमान में केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री जो है ये कौन है। तो देखिए वर्तमान में जो आपके केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी जो मंत्री है ना, ये डॉक्टर जितेंद्र सिंह है। तो अगर ये प्रश्न पूछा गया था तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आया था कि who is the self regulatory body of micro finance, यानी माइक्रो फाइनेंस का जो है स्व नियामक निकाय कौन सा है। तो देखिए माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क का जो है ये आपका स-, अ, जो आपका जो आपका अ, स्व नियामक जो निकाय है ना, ये आपका एस आर ओ है, यानी इसका जो फुल फॉर्म होता है वो आपका सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो एस आर ओ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि एस आर ओ ये जो है इसकी मान्यता जो वो कब दिया गया था। तो देखिए साधन को जो है 2015 में भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जो है एस आर ओ के रूप में जो इसे मान्यता दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाएगा कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जो है एस आर ओ के रूप में इसे मान्यता कब दिया गया था, तो ये आपका 2015 में जो वो दिया गया था।